हेलो फ्रेंट्स मेरा नम है पवन और आप देख रहे हो पवन वैब वर्ड इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले किस तरह से आप अपने गूगल एड़सेंस एकाउंट को बचा सकते हो तो इन्वैलिट क्लिक एक्टिविटी से जैसे कि आप सब लोग जानते हो कि गूगल एड़सेंस का एकाउंट हमें काफी मुश्किल से मिलता है तो उसे प्रोटेक्ट करने के लिए हमें कुछ स्टेप उठाना पड़ता है अपने वेबसाइट में तो वो मैं आपको जैसे कि आप देख सकते हो मैं आ चुक हूँ वर्डप्रेस के डैश्बूर्ट में यहां पर आपको सिंपली जाना है प्लग इन में प्लग इन में यहां पर क्लिक करना है एड़ नियू पर तो यहां पर आपको सेर्च में डालना है आप यहां पर सेर्च में लिखोगे एड़संस इन्वैलिट तो आपके पास यह जो प्लग इन आ जाएगा एड़संस इन्वैलिट क्लिक प्रोटेक्टर इसको आपको यहां से इंस्टॉल कर लेना है और उसके बाद एक्टिवेट पर क्लिक कर देना है इस्टॉल होने के बाद आपको जाना है सेटिंग्स पर तो यहां पर आप देख सकते हो हम यहां पर सेटिंग्स कर सकते हैं जिसे कि हमारा गूगल एड़संस अकाउंट बैन होने से बच जाएगा यहां पर आप एड़ क्लिक लिमिट सेट कर सकते हो इंक्रीज या डिक्रीज जो भी आप करना चाहते हो जितना आपको लगता है सही है वैसे तो डिफाल्ट में यह तो इतना सही है आप इसको कभी भी चेंज भी कर सकते हो उसके बाद सेकेंड ऑप्शन यहां पर दिया गया है कुकी एक्सपायरेशन का तो कितनी देर में जो कुकी एक्सपायर होनी चाहिए वह यहां पर आप सेट कर सकते हो और यहां पर आप सेट कर सकते हो डूरेशन डेस में कितने डेस तक विजटर जो है बैन रहेगा उसके बाद आई पी प्रो की आपको यूज करना है या नहीं तो यहां से आप सेट कर सकते हो वैसे डिफाल्ट में यह लो है इसको यूज करने की जूट नहीं है क्योंकि यह पेड वर्जन में आता है और यहां से आप कंट्रीज चूज कर सकते हो जहां पर आप अपनी एड्स नहीं दिखाना चाहते हो और उसके बाद सिंपली आपको सेव चेंजिस पे क्लिक कर देना है इसके रिगार्टिंग टुटरल की यहां पर वीडियो भी दी गई है आप यह भी देख सकते हो तो फ्रेंट्स आई होप आपको यह प्लग इन काफी यूजफूल लगेगा आप इसको यूज़ करके देखिए और अगर आपको हमारे यह वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब केजिए और बैल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे थैंक्यू